एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे। तो आज हम बात करेंगे भारतीय संविदा अधिनियम में संविदा की सक्षमता के बारे में, ठीक है। इससे पहले हमने देखा था कि कॉन्ट्रैक्ट कैसे बनता है, एक्सेप्टेंस कैसे होता है और साथ ही साथ उसमें जो कंसिडरेशन का रोल होता है यानी प्रतिफल जो होता है उसका कितना इम्पोर्टेंस होता है, क्योंकि प्रतिफल के बिना जो करार है वो शून्य होता है, ये हमने देखा था पिछले लेक्चर में। तो आज हम बात करेंगे संविदा तो होती है लेकिन कौन कर सकता है संविदा, यानी कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कौन सक्षम है, कौन व्यक्ति कर सकता है। उसके लिए यहाँ पे कुछ केस लॉ भी है, मोहरी बीबी वाला केस था, ठीक है, प्रत्यास्थापन का सिद्धांत इसमें है। इन सभी चीज़ को हम यहाँ पे देखने वाले हैं आज के सेशन में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो यहाँ पे बात करें संविदा की सक्षमता के बारे में, ठीक है, capacity of the contract, capacity of contract यानी कि संविदा करने में कौन सक्षम है। तो इसमें सबसे पहली चीज़ देखें, जब आप सेक्शन 10 देखते हैं बेयर एक्ट में, तो उसमें परिभाषा क्या लिखी हुई है कि सब करार संविदाएं हैं, यानी कि एवरी एग्रीमेंट्स, यानी जितने भी आपके एग्रीमेंट्स होते हैं वो सब सभी, सभी जितने हैं वो संविदा है, एक कॉन्ट्रैक्ट का रूप ले लेते हैं। लेकिन अब इसमें एक शब्द जुड़ता है यदि, यानी कि इफ, यदि वे क्या हों संविदा करने के लिए सक्षम पक्षकारों की स्वतंत्र सहमति से विधिपूर्ण प्रतिफल के लिए और विधिपूर्ण उद्देश्य से किए गए हों और साथ ही साथ उसे शून्य घोषित ना किया गया हो, तो ये क्या हो जाएंगे, जो एग्रीमेंट्स होंगे वो बन जाएंगे आपके कॉन्ट्रैक्ट, यानी कि संविदा बन जाएंगे। अब इसको हम सेक्शन 10 को अगर पॉइंट्स वाइज में तोड़ते हैं, ठीक है, तो पॉइंट्स में अगर तोड़ें तो सबसे पहली चीज़ क्या आती है कि इसमें कहता है कि जो पक्षकार होते हैं, यानी कि जिनके बीच में एग्रीमेंट्स हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, जिसका इंटेंशन है कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट करने का, संविदा के सृजन का, तो उनमें जो पक्षकार हैं तो दोनों कैसे होने चाहिए, सक्षम पक्षकार होने चाहिए। अब सक्षम पक्षकार कैसे होंगे ये सेक्शन 11 बताता है। उन दोनों के बीच जो, जो है सहमति जो हो रही है कॉन्ट्रैक्ट करने को लेकर वो स्वतंत्र होनी चाहिए, फ्री कंसेंट होनी चाहिए, सेक्शन 14 कहता है। और सिर्फ यहाँ पे अगर बात करें सिर्फ सहमति की परिभाषा की बात करें तो सहमति की परिभाषा सेक्शन 13 में है। आप बोलोगे तो इसमें सेक्शन 13 में भी है, तो सेक्शन 13 में सिर्फ सहमति की परिभाषा है, यानी कि अगर ए जो है अपना घर बेचना चाहता है, बी को एग्रीमेंट कर रहे हैं, तो इन दोनों के बीच में क्या है, एक सहमति होनी चाहिए, यानी दोनों एक दूसरे की बात पे सहमत होने चाहिए, ये तो सहमति हो गई। अब फ्री कंसेंट क्या होता है कि यानी कि ए के ऊपर अगर अपना घर बेच रहा है ना तो ये कंसेंट तो दे रहा है, लेकिन इसके ऊपर कोई दबाव नहीं होना चाहिए। अगर कोई इस ऊपर कोई प्रेशर डाला कि अपना घर बेचो बेचना पड़ेगा। तो ये क्या होती है, ये इसके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है, तो ये कहलाएगा ये फ्री कंसेंट नहीं है उसकी, यहाँ पे स्वतंत्र सहमति नहीं है। तो ये सेक्शन 14 कहता है। अब स्वतंत्र सहमति क्या होती है वो आगे हम डिस्कस करने वाले हैं। और एक चीज़ और बात करता है इसमें कि विधिपूर्ण प्रतिफल के लिए होना चाहिए और विधिपूर्ण उद्देश्य के लिए, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट आप करना चाहते हैं, ठीक है, ए अपना घर बेचना चाहता है बी को, तो ऐसा नहीं है कि ए का इंटेंशन है कि हाँ ये जानता है कि बी जो घर खरीद रहा है उसमें आतंकवादी गतिविधियाँ यहाँ पे करेगा, तो यहाँ पे इलीगल एक्ट करेगा, तो इसलिए ये घर बेच रहा है। तो ऐसा ये क्या है, विधि, इसका उद्देश्य कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा, वो विधिपूर्ण हो जाएगा और ये शून्य हो जाएगा एग्रीमेंट। तो ये सेक्शन 23 और 24 में आपको देखना पड़ेगा। सेक्शन 23 और 24 में आप देखोगे तो इसमें क्या लिखा है कि विधिपूर्ण प्रतिफल और विधिपूर्ण उद्देश्य होना चाहिए। अगर विधिपूर्ण उद्देश्य और प्रतिफल नहीं हुए तो, तो यहाँ पे शून्य घोषित हो जाएगा, ये आपका एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट बन ही नहीं पाएगा। तो शून्य घोषित कर, शून्य होंगे, ये कहाँ लिखा है, सेक्शन 24 में लिखा हुआ है। और कौन से प्रतिफल उद्देश्य विधिपूर्ण हैं कौन से नहीं हैं, इसके लिए आपको सेक्शन 23 देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे बात करें और नेक्स्ट क्या आता है कि जिसे शून्य घोषित ना किया गया हो, यानी कि ऐसा कोई एग्रीमेंट जिसे अगर कानून ने ही, यानी एक्ट ने ही, लॉ ने ही, रूल्स, रूल्स रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग उसको शून्य घोषित किया गया है कि आप ऐसा एग्रीमेंट नहीं कर सकते, तो आप नहीं कर सकते हो। जैसे आप देखो धारा 25 से लेकर 30, धारा 36 और धारा 56, यहाँ पे शून्य एग्रीमेंट्स और कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताया गया है कि अगर इनके अंतर्गत कोई चीज़ आती है, जैसे मान लीजिए विवाह, ठीक है ना, आप एग्रीमेंट करते हो कि ए नाम के व्यक्ति का बी के साथ विवाह हो रहा है, तो यहाँ पे इनका विवाह रोका जाए। अगर ये रोकने का यहाँ पे क्या करते हो आप एग्रीमेंट करते हो, तो ये शून्य हो जाता है, ठीक है, तो वॉइड यहाँ पे हो जाएगा। यानी कि आप देखो सेक्शन 26 देखो, सेक्शन 26 में लिखा हुआ विवाह को रोकने का करार शून्य है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आती है। अब सेक्शन 10 जो है, अब सेक्शन 10 ने एक और चीज़ यहाँ पे बत-, बताता है कि कहाँ पर ये लागू नहीं होता है। अब जो सेक्शन 10 देखो, दूसरा पार्ट देखो, उसमें सेक्शन 10 के जो सेकंड पैरा है उसमें क्या लिखा हुआ है कि निरसित ना की गई ऐसी विधि पर जो संविदा के लिखित रूप या साक्षी की उपस्थिति में किया जाने की अपेक्षा करे। यानी कि कोई ऐसी विधि है, कोई ऐसा कानून है जिसे रिपील्ड नहीं किया गया है और वह कानून स्पेशली यहाँ पे इसने लिखित रूप में स्पष्ट रूप से कहता है कि अगर कोई संविदा हो रही है तो लिखित रूप में होनी चाहिए और या फिर साक्षियों की उपस्थिति में होना चाहिए। यानी कि जो विटनेस है वो मस्ट है। अगर उनकी विटनेस की अपेक्षा करता है वह कानून तो फिर यहाँ पर सेक्शन 10 का यहाँ पे लागू नहीं होगा।
सेक्शन 10 कैसे नहीं लागू होगा? अब वहाँ पे ऐसा तो हो नहीं सकता कि सक्षम पक्षकार, ठीक है ना, विधिपूर्व प्रतिफल होती है, ये सब यहाँ पे कुछ भी नहीं लागू होगा अगर यहाँ पे विधि नहीं ऐसा कुछ कहा है तो स्पष्ट रूप से। और दूसरी चीज़ कहता है इसमें कि ऐसी विधि जो दस्तावेजों के रजिस्ट्री से संबंधित हो, यानी कि कोई ऐसी विधि है, ऐसा कानून है जो कहता है कि दस्तावेज जो है उसका रजिस्ट्रीकरण होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए एग्रीमेंट करने के लिए, तो यहाँ पे यही चलेगा। कौन सा? ये ऐसी विधि जो कहता है कि रजिस्टर्ड होना चाहिए, यहाँ पे सेक्शन 10 अप्लाई नहीं होगा। तो ये दो कंडीशंस हैं जहाँ पे अप्लाई नहीं होता है। इतनी सी बात समझ में आई? तो कुल मिला के बात यह है, धारा 10 क्या कहती है कि संविदा कैसी होनी चाहिए, कब संविदा कहलाएगी, यानी कि एग्रीमेंट्स तो आपने कर लिया, तो लेकिन एग्रीमेंट्स को कॉन्ट्रैक्ट बनने के लिए क्या होना चाहिए कि पक्षकार जो है सक्षम होने चाहिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़ स्वतंत्र सहमति होनी चाहिए। तीसरी चीज़ की विधिपूर्ण प्रतिफल होना चाहिए। चौथा विधिपूर्ण उद्देश्य होना चाहिए। और पांचवा ऐसी विधि के द्वारा कोई शून्य घोषित ना किया हो, यानी जिस एग्रीमेंट को शून्य घोषित किया गया है तो आप कॉन्ट्रैक्ट नहीं बना सकते हो। ये पांच चीज़ें कौन बताता है? सेक्शन 10 बताता है ये। अब सेक्शन 10 तो कहता है सक्षम पक्षकार होने चाहिए, लेकिन सक्षम पक्षकार है कौन? क्या आसमान से उतर के आएगा? कौन है ऐसा सक्षम? तो ये चीज़ बताता है आपका सेक्शन 11। अब सेक्शन 11 जब देखते हो आप, यानी धारा 11, तो धारा 11 क्या कहती है? संविदा करने के लिए कौन सक्षम है, यानी कैपेबल कौन है कॉन्ट्रैक्ट को क्रिएट करने के लिए। तो हर ऐसा व्यक्ति संविदा करने के लिए सक्षम है, यानी कि जितने भी व्यक्ति हैं सभी सक्षम हैं। जनरल रूल तो ये हो गया। अब यहाँ पे बात आती है आगे की कि जो उस विधि के अनुसार जिसके वह अध्ययन है, यानी कि आप अगर यहाँ पे हैं इंडिया में तो आप किस कानून के अध्ययन होंगे? जो हमारे भारत में चल रहा है ना, जो हमारे भारत में कानून चलता है तो उसी के अध्ययन तो होंगे। और उस विधि के अधीन आप कैसे होने चाहिए? प्राप्त व्यय होने चाहिए। अगर प्राप्त व्यय नहीं, प्राप्त व्यय का मतलब क्या होता है? मेजर होने चाहिए। मेजर का मतलब एक तो होता है 18 वर्ष और एक होता है 21 वर्ष, दो चीज़ होती है, ठीक है। 18 वर्ष कब होगा? जब नॉर्मल जितने भी व्यक्ति हैं सभी 18 वर्ष से ऊपर के हो जाएंगे तो क्या हो जाएंगे? सक्षम हो जाएंगे संविदा करने के लिए। लेकिन अगर कोर्ट वगैरह ने या फिर या किसी व्यक्ति को गार्जियन अपॉइंट किया है, संरक्षक नियुक्त किया है किसी व्यक्ति का, ठीक है ना, ए नाम का व्यक्ति है, इसका, इसका संरक्षक किसी बी को नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो अगर किसी का संरक्षक नियुक्त किया गया ना, तो जब तक ये 21 वर्ष का नहीं हो जाता ए, तब तक ये मेजर नहीं माना जाता, प्राप्त वय नहीं माना जाता। तो यहाँ पे दो चीज़ें चलती है, और ये कहाँ लिखा है? इंडियन मेजॉरिटी एक्ट में लिखा हुआ है।
ठीक है, इंडियन मेजोरिटी एक्ट 1875 का एक्ट था, जिसमें सेक्शन 3 या 4 पढ़ो, थ्री ऑब्लिक फोर, उसमें लिखा हुआ है, आपको मिल जाएगा। और दूसरी चीज़ कहता है कि आप तो मेजर हो गए, अगर मेजर हो गए तो सक्षम हो। उसके बाद ये और चीज़ बताता है कि आप स्वस्थ चीज़ होनी चाहिए, यानी कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, संविदा में एंटर कर रहे हो, तो आपको ये तो पता होना चाहिए कि उस संविदा का आप पर क्या प्रभाव पड़ेगा। उस जो एग्रीमेंट आप करना चाहते हो उस एग्रीमेंट का आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। और तीसरी चीज़ कहता है, इस तीन चीज़ इसमें भी कहता है कि किसी विधि द्वारा जिसके वह अधीन संविदा करने से निर्धारित ना हो। इसका मतलब क्या है कि, कि कोई, कोई, कोई भी व्यक्ति ऐसा हो जिसे न्यायालय ने या फिर किसी विधि के अधीन उसको क्या कर दिया गया हो, निराहित कर दिया गया हो, मतलब मना कर दिया गया हो कि आप कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हो। अगर ए नाम का व्यक्ति है वो दिवालिया हो गया या फिर किसी अन्य चीज़ हो गई उसके साथ, अगर वो बैंकरप्ट हो गया तो उसको क्या है कि अगर यहाँ पे कोर्ट कहता है या फिर सरकार कहती है कि आप एग्रीमेंट नहीं कर सकते हो, तो आप एग्रीमेंट में एंटर नहीं कर सकते हो, कॉन्ट्रैक्ट में सीजन नहीं कर सकते हो। ठीक है, लेकिन विधि के द्वारा होना चाहिए, इसको निरहित घोषित किया गया हो। तो तीन चीज़ें यहाँ पे आपको आप ये सेक्शन 11 में समझ में आ गई, यानी कि प्राप्त व्यय, स्वस्थ चित्त और विधि द्वारा निरहित ना हो। ठीक है, तो ये तीन चीज़ें अगर हैं किसी व्यक्ति के अंदर तो वो क्या कर सकता है, वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, वो सक्षम पक्षकार माना जाता है, सक्षम व्यक्ति माना जाता है, कैपेबल पर्सन माना जाता है। ठीक है, अब बात आती है कि क्या अवयस्क भी संविदा कर सकता है, यानी कि यहाँ पे तो वयस्क है, ठीक है ना। अगर मान लीजिए कोई अवयस्क है, 18 वर्ष से कम उम्र का व्यक्ति है, ठीक है, 18 वर्ष से कम उम्र का व्यक्ति है, अगर उसने किसी के साथ एग्रीमेंट कर लिया, संविदा कर लिया, यानी कि ए ने क्या किया, बी से कुछ उधार पैसे ले लिए और बी ने उसको दे भी दिए, तो क्या इस बी इससे पैसे वसूल सकता है कि नहीं वसूल सकता, क्या इससे वापस पैसे ले सकता है? तो ये सारी चीज़ें डिस्कस की गई थी। ठीक है, अब यहाँ पे डिस्कस करते हैं तो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉ भी है, कौन सा, मोहरी बीबी का। ठीक है, मोहरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष, ये पुराना केस है। अब यहाँ पे बात करें तो मोहरी बीबी में भी इसी तरह की सिचुएशन क्रिएट हुई थी कि जो माइनर था उसने कुछ अपने प्रॉपर्टी को बंधक में रख के और कुछ पैसे उधार ले लिए थे, उसको हम आगे डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या प्रभाव पड़ेगा अगर वह माइनर क्या कर लेता है, एग्रीमेंट कर लेता है, संविदा कर लेता है, तो तो सबसे पहली चीज़ तो देखो कि वयस्कता की आयु कितनी होनी चाहिए, 18 वर्ष या 21 वर्ष। अब दोनों मैंने बता दिया, इंडियन मेजोरिटी एक्ट 1875 की धारा तीन ऑब्लिक चार पे देखोगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि यदि किसी व्यक्ति को किसी का संरक्षक नियुक्त किया गया है ना, तो जब तक वह 21 वर्ष से का आयु कंप्लीट नहीं करता है तब तक उसकी क्या है होगा, मेजर नहीं होगा। ठीक है, और नॉर्मल पर्सन के लिए क्या है, 18 वर्ष। जैसे ही आप 18 वर्ष के हुए तो आप मेजर कहला जाएंगे।
ठीक है, यहाँ पे संरक्षक वाली बात में यहाँ पे वोट तो दे सकता है, लेकिन यहाँ पे मेजर नहीं कहलाएगा जब तक 21 वर्ष का नहीं हो जाता। अब यहाँ पे अवयस्क के करार की प्रकृति की बारे में बात करें, यानी कि अवयस्क अगर माइनर अगर एग्रीमेंट करता है तो उसकी प्रकृति कैसी होगी, नेचर कैसा होगा, तो अवयस्क के द्वारा किया गया करार शून्य होगा। हो गई बात खत्म। ठीक है, यानी कि अगर माइनर व्यक्ति है, ठीक है, अगर माइनर व्यक्ति एग्रीमेंट करता है, किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है ना, तो वो तो स्टार्टिंग से ही वॉइड हो जाता है। क्या हो जाता है? वॉइड एब इनिशियो, यानी कि प्रारंभ से ही शून्य हो जाता है। तो आप उससे तो पैसे वसूल नहीं सकते हो, ठीक है, क्योंकि संविदा के लिए पक्षकारों का सक्षम होना आवश्यक है। तो आपने तो पढ़ लिया सेक्शन 10 सक्षमता की, कि पक्षकार यदि सक्षम है तो एग्रीमेंट में इंटर करेगा, अगर सक्षम नहीं है तो इंटर नहीं कर पाएगा। इतनी सी बात तो समझ में आ गई। अब यहाँ पे बात करें अब यहाँ केस की, तो केस कौन सा है? मोहरी बीबी। ये लीडिंग केस है, ये आपके एग्जाम पर्पस से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप एलएलबी के एग्जाम दे रहे हैं तो वहाँ पे ये लीडिंग केस के रूप में भी वहाँ पे पूछा जाता है एक क्वेश्चन। तो मोहरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष 1902 1903, ये आपको कहीं 1902 लिखा मिलेगा और कहीं पर 1903 मिलेगा। अब इसमें जज की बात करें तो मेन जज के नॉर्थ थे। अब इसमें कई सारे जजेस थे, Lord Macnaghten, Lord Derby, Lord Lindley, Ford North, Andrew Scoville और विल्सन, एंड्रयू विल्सन और जे जे। ये इतने सारे जजेस थे जिन्होंने इसको डिसाइड किया। तो अब इतने सारे जजेस थे तो इसका मतलब तो समझ जाइए कि केस कितना इंपॉर्टेंट होगा। अब इसके फैक्ट के बारे में बात करें कुछ, तो फैक्ट देखिए, जो धर्मोदास घोष था, ठीक है, ये जो प्रतिवादी है, ये कौन था? ये नाबालिग था। अब नाबालिग थे, साथ में इन, इनके पास अपनी खुद की प्रॉपर्टी थी, अपनी सारी प्रॉपर्टी के एकमात्र ये ऑनर थे। ठीक है, जब एकमात्र ऑनर थे तो ये तो अपने प्रॉपर्टी को कहीं भी बेच सकते थे, कुछ भी कर सकते थे। तो इसलिए क्या किया, ये माइनर थे, तो जो यहाँ पे कलकत्ता हाई कोर्ट, यानी कि जो कलकत्ता हाई कोर्ट था, इसको इसके लिए एक संरक्षक नियुक्त किया, यानी कि जो धर्मोदास थे उनकी माँ को उनकी संपत्ति का संरक्षक नियुक्त किया गया। अब क्योंकि इनके पास प्रॉपर्टी थी धर्मोदास घोष के पास, तो इन्होंने क्या किया, गए एक थे साहूकार, जहाँ पे प्रॉपर्टी मतलब कि बंधक रखते थे, साहूकार रहते थे, पैसे उधार देते थे, तो वहाँ पे गए, अपनी संपत्ति को बंधक रख दिया और बंधक रखने के एवज में बीस हज़ार रुपये यहाँ पे उन, उनसे उधार ले लिए।
जब बीस हज़ार रुपये उधार ले लिया तो उसके बाद इनकी माँ ने कहा कि ये तो अवयस्क है, उनकी आयु तो ऐसी है नहीं कि वो अपने प्रॉपर्टी को कहीं भी सेल कर दें, कहीं भी बंधक रख दें, कुछ भी कर दें, इसलिए इनसे पैसे नहीं वसूल सकते आप। ब्रह्मदत्त से पैसे वसूल नहीं किए गए। आप बोलोगे यहाँ पे मोहरी बीबी है, वहाँ पे ब्रह्मदत्त कैसे आया? अब इस कहानी सुनते जाइए, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे जब इनकी माँ ने ऐसा कहा तो जो यहाँ था इसकी ब्रह्मदत्त था, ठीक है, ब्रह्मदत्त ने केस लगाया पैसे वसूल करने के लिए। जब पैसे वसूल करने के लिए कहा गया तो उनकी माँ ने कहा कि ये नाबालिग थे और इनसे पैसा नहीं वसूला जा सकता। अब जब याचिका चल रही थी, यानी कि जो केस था वो चल चल रहा था, पेंडिंग में था, और उसी दौरान ब्रह्मदत्त की मृत्यु हो जाती है और उनके उत्तराधिकारी के रूप में मोहरी बीबी यहाँ पे आ जा, आ जाती है उनके स्थान पे। तो इसलिए ये मोहरी बीबी के नाम यहाँ पे लिखा हुआ है। अब जब उनके निष्पादक के रूप में, उत्तराधिकारी के रूप में उन मोहरी बीबी आई, तो उन्होंने भी इस कुछ केसेस चले काफ़ी दिनों तक। उसके बाद यहाँ पे जो कोर्ट था, यानी कि न्यायालय ने क्या बोला कि जो नाबालिग की संविदा की जाती है ना, वो शून्य है, वो प्रारंभ से ही शून्य हो जाती है, क्योंकि संविदा करने के लिए पक्षकारों का सक्षम होना आवश्यक है। और साथ ही साथ ये भी कहा कि इनसे आप पैसे वसूल नहीं कर सकते, हाँ इतना कर सकते हो कि जो बीस हज़ार रुपये आपने इसको दिए थे धर्मदास को, उसमें से इन्होंने जितना खर्च कर दिया उतना तो वसूल नहीं कर सकते, जितना बचा हो उतना आप ले सकते हो। तो ये प्रत्यास्थापन के सिद्धांत से संबंधित हो गया। यानी कि प्रत्यास्थापन का सिद्धांत अब देखें तो प्रत्यास्थापन के मतलब क्या होता है कि जैसे मेरे पास एक घड़ी थी, ठीक है, अब मेरे पास एक घड़ी थी, अब उसको आपने क्या कर दिया, खराब कर दिया, ठीक है, अब घड़ी तो मेरी है, खराब आपने की है, तो आप जब उसको अगर इसको सही स्थिति में ला देते हो, यानी खराब किए थे उसको सही कर देते हो, उसी स्थिति में कर देते हो जैसा पहले था, तो इसको क्या बोला जाता है, प्रत्यास्थापन का सिद्धांत बोला जाता है, डॉक्ट्रिन ऑफ रेस्टिट्यूशन। यानी कि यदि अवयस्क ने कोई संविदा करके कुछ पैसे आपसे लिए भी हैं, कुछ उधार माल लिया है आपसे, कुछ संपत्ति ली है, वो यहाँ पे खरीदता है, अगर वो उसके पास संपत्ति बची हुई है तो आप उसको वापस ले सकते हो, लेकिन यदि वहाँ पे उसके खर्च कर दिया और उसको संपत्ति का उपभोग कर लिया, कंज्यूम कर लिया, तो आप उसको वसूल नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ यहाँ पे केस में बताया गया था, स्टोक्स वर्सेस विल्सन 1913 का केस था ये। इसमें क्या बोला गया था कि जब अवयस्क ने माल बेचा, ठीक है, यदि अवयस्क ने संविदा करने के बाद माल बेच दिया या उसका प्रयोग कर लिया तो क्या उससे वसूला जा सकता है कि नहीं, इस क्वेश्चन पे इस केस में आया था। तो न्यायालय ने कहा कि आप उससे वसूल नहीं कर सकते, वसूली नहीं की जा सकती है।
क्योंकि संविदा प्रारंभ से शून्य हो जाती है अवयस्क से जो अगर संविदा करते हो। इसने तो अवयस्क, अब यहाँ पे बात आती है कि जो अवयस्क था यानी कि जो आपका माइनर था उसने तो पैसे उधार लिए थे, इसलिए आप उससे वसूल नहीं कर सकते। अब बात दूसरी चीज़ आती है कि यदि अवयस्क ने पैसे दिए हों, मान लो बीस हज़ार रुपये किसी को उधार दिए हों, तो क्या अवयस्क उससे पैसे वसूल सकता है कि नहीं? ठीक है ना, अवयस्क ने वयस्क को पैसा दिया यानी माइनर ने मेजर को पैसा दिया, तो क्या माइनर उससे पैसे वसूल सकता है? मेजर तो नहीं वसूल सकता माइनर से, लेकिन माइनर क्या वसूल सकता है मेजर से? इसके लिए भी कुछ केसेस थे, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे है कि अवयस्क हेतु लाभदायक संविदा का प्रभाव। तो क्या ऐसा बंधक जो किसी अवयस्क के पक्ष में किया गया हो, ठीक है, बंधक किसके पक्ष में किया गया है? अवयस्क यानी माइनर के पक्ष में किया गया है, जिसके अंतर्गत अवयस्क ने धन दिया है, यानी कि उसने बंधक संपत्ति को किसी बंधक रख लिया और कुछ पैसे उसको उधार दिए, तो क्या उस पैसे को वापस करने के लिए यहाँ पे केस लगा सकता है क्या, उससे पैसे वसूल सकता है? तो यहाँ पे केस आता है राघव चेरियार वर्सेस श्रीनिवासा 1917 का मामला था। अब यहाँ पे यहाँ पे इस केस में मुख्य न्यायमूर्ति वेलिस थे। इन्होंने क्या कहा कि विधि का नियम जो अवयस्कों को संविदा की सक्षमता से दूर रखता है वही उनके भले के लिए तथा सुरक्षा के लिए भी है। यानी कि अगर उन्होंने पैसा दे भी दिया है ना तो वो पैसा वसूल कर सकते हैं, उनके लाभ के लिए है, प्रॉफिट के लिए यहाँ पे कानून है, लेकिन अगर उन्होंने किसी से पैसा लिया है अवयस्क ने तो उसको आप वसूल नहीं सकते हो। ये चीज़ें उनके लिए है, ठीक है ना। अवयस्कों के लिए लाभ तो है लेकिन उनको हानि नहीं होनी चाहिए, नुकसान नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी कि आप उसमें क्या होना चाहिए, लाभ तो दे सकते हो, उसको कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। अगर पैसा खा भी गया तो खा जान दो, ये चीज़ होता है रिस्टिट्यूशन। अब आता है अनुसमर्थन। अनुसमर्थन क्या होता है कि यदि मान लीजिए अवयस्क ने एक संविदा किया, ठीक है, संविदा कब किया, अवयस्क होते हुए, यानी 18 वर्ष से कम आयु का था, उसने संविदा कर लिया, तो क्या ये वयस्क होने पे ही उसी संविदा का रेटिफिकेशन कर सकता है, अनुसमर्थन कर सकता है क्या? तो नहीं कर सकता। ये नाजिर अहमद वर्सेस जीवन दास 1938 के केस में कहा गया था कि वयस्क हो जाने पर अवयस्कता में की गई संविदाओं का अनुमोदन नहीं हो सकता, क्योंकि वह प्रारंभ से ही शून्य होता है, और जो संविदा प्रारंभ से शून्य होती है, जो एग्रीमेंट वॉइड इनिशियो है, उसको बाद में इन्फोर्स नहीं करा सकते हैं।
ठीक है, क्योंकि अनुमोदन कब से होता है? संविदा की तिथि से होता है, यानी जब से संविदा की गई है ना उस तिथि से होता है, उस डेट से होता है। अब संविदा कब से की गई थी? जब वो अवयस्क था। जब अवयस्क था तो उसको तो अनुमोदन किया नहीं जा सकता। ठीक है, अब लास्ट सेक्शन आता है सेक्शन 12 का। सेक्शन 12 क्या कहता है? संविदा करने के प्रयोजन के लिए स्वस्थ चित्त क्या है? सेक्शन 10 में पढ़ा था ना, सॉरी सेक्शन 11 में, सेक्शन 11 में पढ़ा था कि स्वस्थ चित्त होना चाहिए। तो स्वस्थ चित्त होता क्या है, कौन होता है स्वस्थ चित्त? तब इसमें देखिए, कोई व्यक्ति संविदा करने के प्रयोजन के लिए स्वस्थ चित्त कहा जाता है यदि, अब यहाँ पे कहा तो जाता है लेकिन कब किया कहा जाता है? यदि वह उस समय जब वह संविदा करता है, यानी कि जब एग्रीमेंट्स किया जा रहा है, जब कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है ना, उस टाइम पे संविदा को समझने और अपने हितों पर प्रभाव के बारे में युक्तियुक्त निर्णय ले सके। अर्थात इसका कहने का मतलब क्या होता है कि जब वह कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, यानी ए नाम का व्यक्ति है, ये एग्रीमेंट कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, और उस टाइम पे अगर ये पागल है तब तो ये समझ नहीं सकता कि जो एग्रीमेंट कर रहा है, जो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, उसका उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो जब प्रभाव ये यही नहीं समझ सकता, युक्ति निर्णय नहीं ले सकता है अपने ऊपर जो उसके हित पे प्रभाव पड़ने वाले हैं, तो ये कॉन्ट्रैक्ट किस काम की। तो इसीलिए कहा गया है कि उसका स्वस्थ चित्त होना बहुत आवश्यक है। अब कुछ व्यक्ति ऐसे भी होते हैं, अब जैसे मान लीजिए कि जैसे ए नाम का व्यक्ति है, ये कुछ टाइम के लिए ठीक रहता है और कुछ टाइम के लिए यहाँ पे पागल हो जाता है। तो जब यह ठीक है ना, यानी कि स्वस्थ है, तब तो ये संविदा कर सकता है, लेकिन ये पागल जब तक है तब तो संविदा कर नहीं सकता, क्योंकि उस युक्तियुक्त निर्णय ले नहीं सकता, अपने ऊपर जो प्रभाव होने वाला है उस संविदा का वो समझ नहीं सकता। इसलिए यहाँ पे क्या है कि जब वह सही रहता है, स्वस्थ रहता है, तो वो संविदा कर सकता है, लेकिन जब कुछ अंतरालों में वो पागल हो जाता है तो उस टाइम पे संविदा नहीं कर सकता। तो ये होता है स्वस्थ चित्त, यानी कि कैपेसिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट आप समझ गए होंगे कि कैसे कैसे होता है। अब नेक्स्ट लेक्चर हम जब पढ़ेंगे तो उसमें बात करेंगे सेक्शन 13 से लेकर के आपका सेक्शन 22 तक, ठीक है। इसमें क्या बात करनी है, इसमें बात करनी है आपकी सहमति के बारे में, सहमति, स्वतंत्र सहमति, प्रपीड़न यानी कोअर्जन, अनड्यू इन्फ्लुएंस, असम्यक असर, कपट, दुर्व्यपदेशन, भूल, ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो बने रहिएगा एंड तक हमारे साथ। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए देखते रहिए, बने रहिए हमारे चैनल के साथ।